दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो दो हज़ार उन्नीस में CGvyapam के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन एग्रोनॉमी और सॉइल साइंस में जितने भी क्वेश्चन आए हैं इससे रिलेटेड, तो इस वीडियो में उन क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। यदि आप भी एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा कौन सा नाइट्रोजन उर्वरक का उपयोग किया जाता है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए, देखिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। पहला ऑप्शन दिया है अमोनियम नाइट्रेट, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है अमोनियम सल्फेट, तीसरा है डाई अमोनियम फॉस्फेट मतलब डी ए पी, और चौथा है यूरिया। तो सबसे ज़्यादा फार्मर लोग जो है यूरिया का उपयोग करते हैं, ठीक है। क्यों करते हैं सबसे ज़्यादा? क्योंकि ये सस्ता भी मिल जाता है और इसमें नाइट्रोजन परसेंट भी ज़्यादा रहता है, इसलिए यूरिया का सबसे उपयोग ज़्यादा होता है। इसका सही आंसर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है, टीलेज का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो टीलेज का मुख्य उद्देश्य यहाँ पे फोटो में आप देख सकते हैं, ये जो है टीलेज का प्रोसेस चल रहा है, ठीक है, जुताई को बोलते हैं टीलेज हिंदी में। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन दिया है मृदा को ढीला करना, सॉइल लूजिंग। तो टीलेज में सॉइल लूजिंग भी होता है। दूसरा है कॉम्पैक्ट भूमि सतह को तोड़ना, इसमें कॉम्पैक्ट जो भूमि जो पपड़ी बन जाता है उसको भी तोड़ने का कार्य होता है। तीसरा है मृदा में वायुरंध्रता को बढ़ाना, इसमें भी ये वायुरंध्रता भी बढ़ता है क्योंकि अगर जुताई करेंगे तो अंदर जो है वायु प्रवेश करेगा और वायु रंध्रता में एरेशन बढ़ेगा, ठीक है। तो इसका जो है ऑप्शन डी जो है सही हो जाएगा, इसका ऑल are correct हो जाएगा, उपरोक्त सभी सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ग्रेविटेशनल वाटर पौधे को प्राप्त होता है, तो ये बिल्कुल नहीं प्राप्त हो। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? डी होगा। क्यों नहीं होता है? क्योंकि देखिए वाटर तीन प्रकार का होता है जो मिट्टी में पाया जाता है। पहले है ग्रेविटेशनल वाटर, अगर इसके बारे में पूरा मैं डिटेल एक वीडियो बना दिया हूँ, अगर नहीं देखे तो मैं ऊपर आई बटन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, इसमें आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें तीन वाट तीन टाइप से वाटर पाया जाता है सॉइल में। फर्स्ट है ग्रेविटेशनल वाटर, दूसरा है कैपिलरी वाटर और तीसरा है हाइग्रोस्कोपिक वाटर। तो ग्रेविटेशनल वाटर क्या होता है कि जब आप पूरा फील्ड को पानी से भर देते हैं तो उस टाइम जो है पानी पौधे को नहीं मिल पाता है और पानी डायरेक्ट नीचे चला जाता है। क्यों चला जाता है? ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण वो डायरेक्ट नीचे चले जाता है और पानी को वो पानी जो है पौधे अवेलेबल नहीं हो पाता है और पौधे पौधे जो है अवशोषण नहीं कर पाते, और जो पानी रंध्र में बचा हुआ रहता है उसी पानी को ही पौधे अवशोषण करते हैं। तो कौन सा वाटर जो है पौधे के लिए अवेलेबल हो पाता है? तो कैपिलरी वाटर जो है पौधे के लिए अवेलेबल अवेलेबल हो पाता है, और हाइग्रोस्कोपिक वाटर भी पौधे के लिए अवेलेबल नहीं हो पाता है। तो कौन सा वाटर इंपॉर्टेंट है? Capillary water. यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि ग्रेविटेशनल वाटर पौधे को प्राप्त होता है, ठीक है, तो ये बिल्कुल नहीं होता है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? D number is a correct answer. उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, मक्का तोरिया गेहूं मूंग चक्र विधि को खेती में नाम दिया गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए कि इसमें क्या पूछ रहा है। तो ये जो है जो एक चक्र है, एक रोटेशन दिया है, मक्का तोरिया गेहूं मूंग, है ना, चक्र, ये किस सिस्टम में आता है? तो मिक्स क्रॉपिंग तो पहली बात तो नहीं होगा। मिक्स क्रॉपिंग का मतलब क्या है कि अब दो या दो से अधिक फसल के बीज को आपस में मिलाकर बोना ही मिक्स क्रॉपिंग, तो ऐसा कुछ इसमें पूछ नहीं रहा था, ठीक है। अब दूसरा में है रिले क्रॉपिंग, तो इसको भी छोड़ देते हैं। उसके बाद देखते हैं मल्टीपल क्रॉपिंग। तो मल्टीपल क्रॉपिंग भी यहाँ पे नहीं होगा। मल्टीपल क्रॉपिंग का मतलब एक ईयर की बात करते हैं, ठीक है। तो एक साल में एक ही भूमि में जब एक से ज़्यादा फसल लगाते हैं तो उसको मल्टीपल क्रॉपिंग कहते हैं, ठीक है। तो ऐसा भी कुछ इसमें उल्लेख नहीं दिया, तो ये भी नहीं होगा। उसके बाद इंटर क्रॉपिंग ये भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि जब दो क्रॉप को एक साथ लगाते हैं एक ही खेत में तो इसे इंटर क्रॉपिंग कहते हैं। तो ये यहाँ पे देखिए दो से अधिक फसल को लगा रहे हैं बट वो जो है अलग अलग सीजन के फसल है, ठीक है। इंटर क्रॉपिंग में क्या होना चाहिए कि जब दो फसल को आप ले रहे हो तो वो जो है एक ही सेम सीजन वाले होना चाहिए, ठीक है। अगर खरीफ में लगा रहे हो तो मक्का खरीफ में लगाते हो, लेकिन तोरिया कब लगाते हो, रबी में लगाते हो, तो दोनों को एक साथ आप नहीं लगा पा रहे हो, तो ये इंटरक्रॉपिंग भी नहीं होगा। तो कौन सा करेक्ट हो जाएगा, रिले क्रॉपिंग। ये जो है रिले क्रॉपिंग का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब रिले क्रॉपिंग क्या होता है कि रिले क्रॉपिंग जब है एक ही एक फसल जब लगाते हैं पहली फसल, तो यहाँ पे लगाए, यहाँ पे आके इसको काटेंगे, ठीक है। इसको काटने से पहले ही उस खेत में हम दूसरा फसल को बो देते हैं। इस इस प्रकार के फसल को क्या बोलते हैं, रिले क्रॉपिंग कहते हैं, ठीक है। रिले क्रॉपिंग रिले रेस से लिया गया। ये रिले क्रॉपिंग के ऊपर भी एक मैंने वीडियो बना दिया है, तो अगर नहीं देखे तो ऊपर आई बटन में मैं लिख दे रहा हूँ, वहाँ से जाके देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में वर्तमान में खेती की गहनता का प्रतिशत क्या है। तो इसके लिए गहन खेती की गहनता निकालने के लिए आपको एक फार्मूला की ज़रूरत पड़ेगी, जो यहाँ पे स्क्रीन में दिख रहा है कि क्रॉपिंग इंटेंसिटी, ठीक है। खेती की गहनता को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्रॉपिंग इंटेंसिटी कहते हैं। तो क्रॉपिंग इंटेंसिटी निकालने के लिए इसका फार्मूला क्या है कि gross cultivated area divided net cultivated area into hundred, ठीक है। तो अगर ग्रास कल्टिवेटेड एरिया क्या है, तो सपोज मान के चलिए कि एक फार्मर है राम, ठीक है। एक फार्मर क्या है, राम है। तो राम के पास दस हेक्टेयर ज़मीन है, दस हेक्टेयर ज़मीन है, वो खरीफ में दस हेक्टेयर में धान लगा दिए और रबी में उन्होंने आठ हेक्टेयर ज़मीन पे क्या लगा दिया, राइस लगा दिए, गेहूं लगा दिए, और जायद में पाँच हेक्टेयर ज़मीन पे मूंग लगा दिए, ठीक है। तो इसका टोटल कितना हो गया, इसको तीनों को प्लस करेंगे तो ये ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी थ्री हेक्टेयर। ये ट्वेंटी थ्री हेक्टेयर क्या हो जाएगा, ये ग्रास कल्टिवेटेड एरिया हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रास कल्टिवेटेड एरिया की जगह ट्वेंटी थ्री हेक्टेयर लिखेंगे और नीचे जो है नेट कल्टिवेटेड एरिया इसका दस हेक्टेयर हो जाएगा। इसका जो फार्म है दस हेक्टेयर, ये नेट कल्टिवेटेड एरिया है, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम निकालते हैं, तो ऊपर तेईस हो जाएगा, नीचे दस हो जाएगा इंटू हंड्रेड। तो इसको जो है आप कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं कि उस फार्म का कितना क्रॉपिंग इंटेंसिटी है, ठीक है। तो इसी प्रकार से किसी भी कंट्री का आप निकाल सकते हैं, जैसे कि हमारे कंट्री का क्रॉपिंग इंटेंसिटी कैसे निकालेंगे, तो उसका ग्रास क्रॉप्टेड एरिया आपको पता होना चाहिए कि एक सौ पंचानवे मिलियन हेक्टेयर है ग्रास कल्टिवेटेड एरिया टोटल। तो इसको ऊपर रखेंगे और नीचे नेट कल्टिवेटेड एरिया है तो इसको एक चार एक सौ इकचालीस मिलियन हेक्टेयर है, तो नीचे इसको एक सौ इकचालीस मिलियन हेक्टेयर नीचे रखेंगे, इंटू इसको हंड्रेड करेंगे तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये एक सौ अड़तीस प्रतिशत आएगा, ठीक है। तो लगभग जो है ये सी इसका सही आंसर है, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी फसल में खरपतवार को नियंत्रण के लिए ब्यूटाक्लोर का उपयोग किया जाता है। तो ब्यूटाक्लोर को उसका जो व्यापारिक नाम है मैचिटी, इसको मैचिटी के नाम से मार्केट में मिल जाता है, ठीक है। तो इसका उपयोग ज़्यादातर क्या किस में करते हैं, धान में करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, रोपने वाली धान, ठीक है, ट्रांसप्लांटेड राइट। उसके बाद देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहाड़ी क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा उद्यान रेखांकन पद्धति अपनाई जाती है, ठीक है। तो पहाड़ी क्षेत्र में आप देखिए, पहाड़ी क्षेत्र में भूमि तो समतल होता नहीं है, तो वहाँ पे ऐसे टाइप से हम खेती अपनाते हैं, जैसे सीढ़ी नुमा यहाँ पे दिख रहा है आपको फोटो में, ठीक है। तो वहाँ पे सीढ़ी नुमा खेती अपनाते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं कंटूर सिस्टम। तो जो पहाड़ी क्षेत्र है जहाँ पे भूमि समतल नहीं है, वहाँ पे किस प्रकार के सिस्टम से हम खेती करते हैं, कंटूर सिस्टम से खेती करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, गोबर खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन में गोबर खाद में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा होता है कितना परसेंट होता है, तो गोबर खाद में zero point five percent nitrogen, zero point two percent phosphorus और zero point five percent potash होता है, ठीक है। तो ये इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, feed the soil not the plant का संकेत शब्द क्या है। तो ये एक मतलब कि एक स्टेटमेंट है जो कि इको फार्मिंग से रिलेटेड है, तो इसका जो है ए ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, प्राइमरी टिलेज में इसमें इनमें से किसका उपयोग होता है। तो देखिए प्राइमरी टिलेज में ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला है, ये जो है क्वेश्चन पेपर से मैं उठाया हूँ, तो उसमें भी इसी ऐसे टाइप से सेम टू सेम ऑप्शन था। तो ये जो है क्वेश्चन पूरी तरह से सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि यहाँ पे प्राइमरी टिलेज में दोनों इम्प्लीमेंट का यूज होता है, देसी हल का भी यूज होता है और एम बी प्लाव का भी यूज होता है। तो यहाँ पे जो है ये दोनों ही सही होगा, ठीक है। तो इससे इसीलिए जो है ये पूरी तरह से क्वेश्चन ये सही नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, zero till seed cum fertilizer drill का उपयोग किया जाता है। तो ये कब करते हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन है खरीफ फसलों की कटाई उपरांत करते हैं, भूमि में उचित नमी होने पर करते हैं, या रबी फसलों की बुआई हेतु करते हैं, या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। क्यों होगा? क्योंकि जो seed zero till seed cum fertilizer drill का उपयोग हम रबी फसल बोने के लिए करते हैं और उचित नमी होने पर ही उसको चलाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, है ना, zero till seed cum fertilizer drill का चित्र यहाँ पे दिया है। तो इसमें जो है दो बॉक्स लगा रहता है, यहाँ पे दो बॉक्स लगा रहता है, एक बॉक्स फर्टिलाइज़र के लिए होता है, उर्वरक के लिए, और दूसरा बॉक्स बीज या सीड के लिए होता है, ठीक है। तो दोनों ही साथ साथ में प्लेसमेंट इसका होते जाता है। नीचे से ये जो पाइप है, पाइप के थ्रू दोनों खाद, उर्वरक और बीज दोनों ही यहाँ पे गिरते जाता है, ठीक है। तो ये जो है जीरो टिलेज की कंडीशन में करते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा जिसमें घुलनशील लवण और विनिमय सोडियम प्रतिशत की मात्रा ज़्यादा होता है तो उसे किस प्रकार के मृदा कहते हैं, ठीक है, जिसमें सोल्यूबल साल्ट और exchangeable sodium percentage, E S P का फुल फॉर्म क्या है, एक्सचेंजेबल सोडियम परसेंटेज। तो जिसमें सोल्यूबल साल्ट और ई एस पी का मात्रा ज़्यादा होता है उसे लवणीय सोडिक मृदा कहते हैं, मतलब saline soil, saline sodic soil कहते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि तेरह तेरह क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। गन्ना के रस में शुगर की मात्रा कितना प्रतिशत रहता है, ठीक है, तो गन्ने के रस में शुगर दस से पंद्रह प्रतिशत रहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू की फसल में सिंचाई हेतु क्रांतिक अवस्थाएं होती है। तो आलू की सिंचाई के लिए पहले है स्टोलाइजेशन, ठीक है, जब स्टोल मतलब हल्का हल्का इसी टाइप से कंद जो है हल्का छोटा सा बनता है उसको बोलते हैं स्टोलनाइजेशन। उसके बाद ट्यूबर फॉर्मेशन, वो जो स्टोल से फिर वो बड़ा ट्यूबर बनता है, ट्यूबर फॉर्मेशन, फिर ट्यूबर इनलार्ज में वो ट्यूबर जो बड़ा होता है। फिर उसके बाद है ऑल ऑफ this, ठीक है, तो ये जो है ना ऑल ऑफ this हो जाएगा, क्योंकि ये जो है तीनों ही अवस्था जो है सिंचाई के लिए बहुत क्रांतिक होती है आलू के लिए, तो ये तीनों ऑल ऑफ this हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, ऑल ऑफ this. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अरहर का बीज दर कितना होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अरहर का बीज दर आप लोग भी जानते हैं बारह से पंद्रह के जी पर हेक्टेयर की दर से होता है, ठीक है। उसके बाद next question, neem coated urea सामान्य यूरिया से बेहतर क्यों है, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो नीम कोटेड यूरिया में ना क्या है, वो कोटेड रहता है, वो बाहर से जो है ना कोटेड रहता है। कोटेड होने के कारण क्या होता है, उसमें जो नाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस है वो स्लो होता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो ये है ये सही हो जाएगा, और जितना ही स्लो होगा नाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस उतना ही नाइट्रोजन का लॉस जो है कम होगा, ठीक है। और ऐसे नॉर्मल यूरिया में क्या होता है कि नाइट्रिफिकेशन का प्रोसेस जो है बहुत फास्ट होता है, और जितना जल्दी नाइट्रोजन रिलीज होता है उतना जल्दी वो लॉस भी हो जाता है। तो इसीलिए जो है नीम कोटेड यूरिया है बेस्ट माना जाता है as compare to normal urea, क्योंकि इसमें नाइट्रिफिकेशन की प्रोसेस जो है धीमी होती है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंचाई के लिए हल द्वारा बनाए गए फर्रो, मतलब फर्रो मतलब कोण, देखिए यहाँ पे बन रहा है ना कोण, इसको बोलते हैं फर्रो। फर्रो की गहराई कितना होना, इसका गहराई कितना होना चाहिए, तो इसका गहराई जो है आठ से बारह इंच होना चाहिए। तो इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रिंकलर सिंचाई को कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको ओवरहेड सिंचाई कहते हैं, ठीक है। तो इसको स्प्रिंकलर को क्या नाम से जानते हैं, ओवरहेड सिंचाई या फिर ओवरहेड इरिगेशन के नाम से जाना जाता है। और ड्रिप इरिगेशन को ट्रिकल सिंचाई के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और ओवर अंडरहेड ये कुछ नहीं होता है। और ग्रेविटी इरिगेशन किसको कहते हैं ये आप बताइएगा नीचे कमेंट सेक्शन में, ठीक है, कि ग्रेविटी इरिगेशन जो है इसका दूसरा नाम क्या है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न फसलों का एक निश्चित बिंदु पर क्षेत्र का अनुपात को जाना जाता है। तो the proportion of area under various crop at a particular point is known as, तो ये क्रॉपिंग पैटर्न हो जाएगा। देखिए क्रॉपिंग पैटर्न का मतलब क्या है कि मैं थोड़ा बता देता हूँ। किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट या फिर किसी एक पर्टिकुलर एरिया में वहाँ के जो मैक्सिमम फार्मर जो फसल चक्र को अपना रहे हैं, ठीक है, जो क्रॉप रोटेशन को फॉलो कर रहा है, उस एरिया का वह क्रॉपिंग पैटर्न कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए किसी एक विशेष बिंदु की बात कर रहा है, ठीक है, एक पर्टिकुलर पॉइंट की बात कर रहा है, वहाँ की वेरियस क्रॉप जो लिया जा रहा है उसको क्या बोलते हैं, तो वो क्रॉपिंग पैटर्न हो जाएगा। क्रॉपिंग सिस्टम का मतलब क्या है, ये क्रॉपिंग पैटर्न जब किसी फार्म में अप्लाई करते हैं और उसके साथ साथ उसको प्रॉपर मैनेज भी करते हैं तो वो क्रॉपिंग सिस्टम बन जाता है, ठीक है। क्रॉपिंग इंटेंसिटी की बात हम पहले कर चुके हैं, ठीक है। और मोनोकल्चर का मतलब क्या होता है, किसी एक ही ज़मीन पे एक साल में जब एक फसल लिया जाता है तो उसे मोनोकल्चर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, देसी हल के द्वारा एक दिन में कितने क्षेत्रफल की जुताई किया जा सकता है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा D, zero point three zero hectare एक दिन में जुताई किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है तिलहन उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलहन की फसल में बीस के जी सल्फर प्रति हेक्टेयर डालने से वृद्धि होती है, तो क्या वृद्धि होती है, तो देखिए तिलहन फसल में हम सल्फर डालते हैं क्योंकि उसमें तेल की मात्रा में वृद्धि होती है, ठीक है। तो सल्फर के वजह से ही उसमें तेल में क्वालिटी भी आता है और उसकी मात्रा भी बढ़ती है, तो तेल के मात्रा को बढ़ाने के लिए हम उसमें सल्फर डालते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में मृदा का वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है, तो देखिए छत्तीसगढ़ में मृदा का वर्गीकरण चार प्रकार से किया गया है, भाटा, मटासी, डोरसा, कन्हार। तो क्या सही हो जाएगा इसका, भाटा, मटासी, डोरसा, कन्हार। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसको भाटा को बोलते हैं अंटीसोल, मटासी को बोलते हैं इंसेप्टिसोल, और डोरसा को बोलते हैं अल्फीसोल, और कन्हार को बोलते हैं वर्टिसोल। तो याद रखिएगा ये ऑर्डर है, जो सॉइल क्लासिफिकेशन ऑर्डर है वो बारह ऑर्डर में डिवाइड किया है, उसमें से है ना जो भाटा, मटासी, डोरसा, कन्हार वो है एंटीसोल, इंसेप्टिसोल, अल्फीसोल और वर्टिसोल, ठीक है। तो ये हमारे छत्तीसगढ़ में पाया जाता है चार प्रकार की मिट्टी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो गुच्छे वाली मूंगफली में कतार से कतार की दूरी रहता है, इसका जो कतार से एक कतार से दूसरा कतार की दूरी कितना रहता है। देखिए दो टाइप से मूंगफली होता है, ठीक है। एक होता है स्प्रेडिंग टाइप, है ना, जो फैलने वाली है, एक होता है गुच्छे वाली जो बंच टाइप से है, ठीक है। तो गुच्छे वाली का पूछ रहा है तो गुच्छे वाली का कतार से कतार की दूरी तीस से चालीस सेंटीमीटर होता है, ठीक है। और जो फैलने वाली रहता है उसका पैंतालीस से साठ सेंटीमीटर होता है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में आलू की रोपाई हेतु उपयुक्त समय कौन सा है? तो इसके लिए उपयुक्त समय अक्टूबर से नवंबर है ना माना जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की जी डी पी में कृषि की भागीदारी कितना प्रतिशत है? तो सत्रह से अठारह प्रतिशत है ना देश की जो है जी डी पी में कृषि की भागीदारी होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये थोड़ा बहुत जो है डाटा चेंजेस रहता है, तो लेटेस्ट डाटा आप नेट से आप देख सकते हैं सर्च करके, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसलों सामान्यतः अक्टूबर से दिसंबर तक बोई जाती है तथा कटाई फरवरी से अप्रैल तक की जाती है, जानी जाती है, उसे किस प्रकार की फसलें कहा जाता है? ठीक है, तो उसे रबी फसलें कहा जाता है, ठीक है, उसे रबी फसलें कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है? देखिए नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड का मतलब क्या है कि ऐसा हर्बिसाइड, ऐसा शाकनाशी जिसको डालने से पौधे के साथ साथ वो बीड को भी नष्ट कर देता है, ठीक है। बीड तो खत्म होता ही है, मतलब कि खरपतवार नष्ट होगा, उसके साथ साथ वो प्लांट को भी, आपका जो क्रॉप है उसको भी नष्ट कर देगा। तो ऐसे हर्बिसाइड को नॉन सेलेक्टिव बोलते हैं, ठीक है। ये किसी को सेलेक्ट करके नहीं मारता है कि ये पौधा है तो इसको छोड़ देंगे, ये वीड है तो इसको मारेंगे, ऐसा नहीं। नॉन सेलेक्टिव का मतलब है इसको सबको ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो ऐसा कौन सा है, इसका एग्जांपल है पैराक्वेट, पैराक्वेट, डाइक्वेट और ग्लाइफोसेट, ये तीनों जो है नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड है। और बाकी जो तीनों का एग्जाम्पल है ये सिलेक्टिव है, ये किसी खरपतवार को ही मारेगा, ये पौधे को नहीं मारता, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीड ड्रिल का क्या कार्य है? तो सीड ड्रिल का क्या कार्य है हम लोग पहले भी देखे हैं, सीड ड्रिल है ना, सीड ड्रिल से क्वेश्चन आता ही, तो इसको ध्यान से पढ़िएगा। तो सीड ड्रिल का कार्य है टू कैरी सीड, इसको कैरी करने का भी काम करते हैं, ठीक है। टू मीटर सीड, इसको है ना नापने का भी काम कर, कर करते हैं। उसके बाद डिपॉजिट सीड इन फर्रो, मतलब कि फर्रो में ये सीड डालने का भी काम कर, तो ये ऑल ऑफ this इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये तीनों इसमें फंक्शन होता है, तीनों कार्य सीड ड्रिल से किया जाता है, तो ये ऑल ऑफ this इसका सही आंसर होगा, मतलब उपरोक्त सभी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे के लिए नाइट्रोजन का प्राथमिक सोर्स, ठीक है, प्राइमरी सोर्स क्या है? तो इसके लिए एयर होगा, ठीक है। Air is the primary source of nitrogen, ठीक है। जो प्लांट है सर्वप्रथम जो है एयर से ही नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, तो इसका प्राइमरी सोर्स है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स से शेयर कर दीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Thank you so much.